गाइज आज की इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप कुछ इस तरीके का अपनी फोटो के अंदर कलर टोन को जो है डाल पाएंगे देख पर हो कि इस फोटो के अंदर ब्लू सा टोन है और ये फोटो दिखने में बहुत ज़दा मस लग रहा है एड़ इस तरीके की फोटो एटिंग करना एकदम असान है आज की इस वीडियो को अगर आपने कमप्लीट देख लिया तो वीडियो पूरा देखने के बाद आफंट 8% इस तरीके का फोटो एडिट करना सीखी जाएंगे इसकी गरांटी मैं लेता हूँ सो चलिए बिना किसी देरीके इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट हाथ तो गज़ देख पर हो कि हमने इस फोटो को लाइटर में आपके अंदर ओपेन कर लिया है अभी गज़ इस फोटो के अंदर हम ब्लू सा टोन डालेंगे बोल सकते हो कि ब्लैक एंड ब्लू सा टोन इस वीडियो में हम ब्लू टोन डालने वालें इस फोटो के अंदर सबसे पहले किस फोटो में हम लाइट के अर्जस्टमेंट करेंगे इसकी लिए इस लाइट वाले टूल पे क्लिक करेंगे यहां से हम कोन्टर सब्सक्रूला माइने रहाकर पलस एड कर लेंगे ठीक है जाने के बाद अब गईज आपको जाना है यहां color tool के अंदर and color tool को आप बहुत ही ध्यान से समझे क्योंकि color tool बहुत important है आप किसी तरह का photo में color grading करेंगे इसमें आपको color tool की ही help लेनी परेगी तो आप color tool को अच्छे से देखिए सबसे पहले यहां time की value बढ़ा लेते हैं and इस सारे colors आपको मिल जाते हैं जिसको customize करके जिसको अपने तरीके से set करके आप अपनी photo में color grading करेंगे तो आप ध्यान से समझें mix tool को mix tool के अंदर आने के बाद सबसे last में आपको जाना है यह देख पार हो कि magenta color है इसका saturation आपको पूरा minus 100 कर लेना है ठीक है अब आपको purple color के अ कर लेना है अब आपको green color यहाँ पे blue color मिलेगा blue का भी minus 100 साथी साथ एक होगा color है इसका भी minus 100 कर लेना है मतलब यह last के जो चार color है इनका saturation तो आपको पूरा minus 100 कर ही लेना है ठीक है अब आपको green color के अंदर आना है and green color की hue को पूरा left eye की तरफ करना है अब देख वरो की photo के अंदर कुछ इस तरीके का yellow सा टोन जो है आ जाएगा ठीक है अब आपको yellow color लेना है इसकी भी hue को पूरा left eye की तरफ कर लेना है ठीक है अब देख वरे फोटो के अंदर दो टोन जो है आ चुका है एक देख वरे और इस तोन है एक दूसरा yellow tone है ठीक है लेकिन हमें ऐसा कोई की भी tone नहीं चाहिए simple से गईज इसका saturation minus 100 कर लेंगे green का भी saturation minus 100 कर लेंगे ठीक है अभी गईज आपको orange color के अंदर आना है और इसको कुछ इस तरीके से saturation को कम करना है ठीक है saturation इतना रखना है जितना आपके skin पे ज़्यादा सही लगे ठीक है ठोरा सा luminance को बढ़ा लेते है बाकी red color आपको लेना है red का saturation ऐसे आपको बढ़ा लेना है ठीक है अब गईज आपको ये green color का and yellow color का दोनों का luminance आपको कम कर लेना है luminance minus 6 and इसको भी मैंने minus 6 कर दिया ठीक है यहां से इसको done कर लेते हैं अभी गईज बारी है इस photo के अंदर ना blue tone को add करने के ठीक है blue tone add करन लेते हैं and clarity के value बरहा कर प्लस 4 कर लेते हैं ठीक है अब dh की value बरहा लेते हैं यहां plus 6 के आसपास and vignit यहां पर आपको दिख रहा होगा विगनित को थोड़ा सा minus size रखेंगे लगबग minus 12 and यहां से midpoint की value minus size रख लेते हैं ठीक है midpoint को लगबग हम left side की तरफ इतना रख ले हैं and यहां sharpening को बरहा देना है ठीक है sharpening को लगबग आपको यहां पे 30 के आसपास रख लेना है मैंने is好 29 कर दिया दिन यहां details की value बढ़ा कर 47 कर लेंगे and यहां सा noise reduction बरहा लेते है noise reduction को 44 कर लेना है contrast की value बरहा कर 21 कर लेंगे color noise reduction को 41 कर लेना है ठीक है यह दिख फरेंगी photo क इस तरीके का एड़स्मेंट मैंने कर दिया, इतना कर दिया, आपको इतना चीज ध्यान से प्लूटो के अथा फोटो के अंदर कर लेना है, अभी पारी है इस फोटो के अंदर प्लस के आईकॉन पे क्लिक करना है एंड इस पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है color range पे ठीक है अब color range पे आजाने के बाद आपको अपने background के कहीं भी एक जगा पे कुछ इस तरीगे से रख देना है इसको ठीक है अब आपको refine जो है यहाँ पर इसकी value आपको कम करने मतलब आहिए रिक कर सकते हो इसको अपलाई प Wish कर लेना है टीक है अब आपको यह कलर वाले टूल पर कrolling आ करना थ Сोन है न कुछ इस तरीके से स्लेक्ट करना है और फोटो के इंदर कुछ इस ऐसा है कर देना है ठीक है देख पर हूब करेंगे एंड से विखे अपको दिख रहे होगा इसे भी हम थोड़ा लेफ्ट हैड की तरफ करेंगे यहाँ tint आपको दिख रहा होगा tint आपको मतलब छेरने की जरूरत नहीं है tint जहाँ है उसको आपको वहीं रहन देना है photo के अंदर कुछ इस तरीके का tone जो है create हो गया है देख पर हो and photo दिखने में काफी ज़्यदा सही लग रहा है time की भी value इतना रहने देते हैं and यहाँ पे saturation को बिल्गूल हलका सा कम करते हैं and बाकी यहाँ hue मिल जाता है आपको background की color को और ज़्यदा change करने के लिए लेकिन हमें और ज़्यदा change नहीं करना है एक दम हलका सा हमें tone रखना है blue का and photo बहुत ज़्यदा सही लग रहा है अभी guys आपको कुछ भी नहीं करना है simple से guys यहाँ done वाले option पे click कर लेना है यहाँ पे हमारा इतना काम कतम होता है and photo के अंदर देख पार हूँ कि black and blue सा tone बहुत ज़्यदा perfect तरीके से suit कर रहा है and photo दिखने में भी काफी सही लग रहा है अभी guys आपको जाना है इस optics वाले बटन पे and इन दोनों को आपको पहले on कर लेना है ठीक है? कौन कर लेना है? and यह देखो photo before and यह देखो after मतलब देख पर एक भी before after में photo कितने ज़्यादा मस लग रही है यह एक बर मैं आपको दिखा देता हूँ और यह देखो before and यह देखो after अभी guys just आपको इस share वाले icon पे click करके save to device करना है यह photo आपके gallery के अंदर easily save हो जाएगी so I hope guys आज की यह video आपको काफी ज़्यादा पसंद आई होगी and इस video को पूरा देखने के बाद आप 100% सीख गया होगे कि photo के अंदर ना blue saton and black saton कैसे add करना है ठीक है and I hope आज की यह video बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी आपको and पसंद आई तो इस video को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए मिलते हैं आप से किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लवियो और टेक केर बाबाई